हमारे YouTube channel Gyan Sagar में आपका स्वागत है। किसी के प्रति अपना प्यार या सम्मान व्यक्त करने के लिए सबसे अच्छा तरीका उसे उपहार देना माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि उपहार देने से रिश्ते और मजबूत होते हैं। यदि आप नए साल पर अपने किसी प्रियजन को उपहार देना चाहते हैं तो ज्योतिष के कुछ नियमों को अवश्य जान लें। ज्योतिष के अनुसार कुछ चीज़ों को कभी भी उपहार के रूप में नहीं देना चाहिए। ऐसा करने पर धीरे धीरे रिश्ते की मिठास कम होने लगती है। आइए जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें नए साल पर किसी को गिफ्ट में नहीं देना चाहिए। जूते चप्पल। कभी भी किसी को उपहार में जूते या चप्पल नहीं देना चाहिए, क्योंकि जूते चप्पल दरिद्रता का प्रतीक माने जाते हैं। ये चीज़ें गिफ्ट में देने से दरिद्रता कभी पीछा नहीं छोड़ती है। घड़ी और रुमाल। यदि आप नए साल के अवसर पर किसी को घड़ी या रुमाल गिफ्ट में देना चाहते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। ऐसी मान्यता है कि रुमाल देने से नकारात्मकता बढ़ती है और रिश्तों में गलतफहमी पैदा होती है। किसी को घड़ी देने से अच्छा समय भी खराब होने लगता है। नुकीली चीज़ें। किसी को गिफ्ट में देते समय ध्यान रखें कि उसमें कोई भी नुकीली चीज़ न हो। ज्योतिष के अनुसार नुकीली चीज़ गिफ्ट में देने से रिश्तों में धोखा मिलता है। यदि आपको भी ऐसी चीज़ें उपहार में मिले तो इन्हें किसी गरीब को दान दे दें, भूल कर भी अपने पास न रखें। पर्स या बैग। पर्स या बैग भी किसी को उपहार में नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति खराब होती है। देवी देवताओं की मूर्तियाँ। भगवान की मूर्तियाँ किसी को उपहार में देने से बचना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो भगवान आपसे नाराज़ हो सकते हैं। दोस्तों, मेरे वीडियो के माध्यम से आप अपना ज्ञान बढ़ाएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।